सो हेलो दोस्तों, welcome back again my channel H P twenty three ANIL ARMY RIDER। दोस्तों आपका तहे दिल से स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर और आज आप लोगों के लिए एक और मैं इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आ गया हूं दोस्तों। तो आज का जो वीडियो होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, बीच में स्किप ना करें, नहीं तो बहुत सारी जानकारी है वो आपके हाथ से निकल जाएंगी दोस्तों। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है उससे पहले मैं आशा करता हूँ आप लोग घर पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे और हमेशा स्वस्थ और सुरक्षित रहें दोस्तों। मेरी यही हमेशा दुआ रहती है हमेशा कि आप लोग जहाँ रहे अच्छे से रहें दोस्तों। एंड दोस्तों चलिए ज़्यादा देर न करते हुए हम आगे वीडियो में बढ़ते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को लाइक नहीं किया कर लें, अगर शेयर नहीं किया तो शेयर भी जरूर कर लें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और सबसे मेन चीज़ है बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके दोस्तों। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को दोस्तों। तो दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। एंड दोस्तों आज का जो टॉपिक है वो है कि बचपन की उम्र में जो है महात्मा गांधी जी को क्या है एक शादीशुदा महिला से प्यार हुआ था। आज हम उसके बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूँ कि उनकी लव स्टोरी कैसी रही, कैसे उन्होंने ये चीज़ें क्या है अपनी ज़िंदगी में की। तो आज मैं बात करता हूँ कि महात्मा गांधी साल 1915 में दक्षिण अफ्रीका से करीब 20 सालों के बाद जो है भारत वापस लौटे थे दोस्तों। तो महात्मा गांधी की जो आत्मकथा है दोस्तों वो सत्य के साथ मेरे प्रयोग को दुनिया की सबसे बेबाक आत्मकथाओं में से एक माना जाता है दोस्तों। लेकिन उनके जीवन का एक पहलू ऐसा भी है जिसका जिक्र करना उन्होंने मुनासिब कभी नहीं समझा दोस्तों। महात्मा गांधी ने एक अमेरिकी जो एक्टिविस्ट मार्गरेट सेंगर से आत्मकथा में उन्होंने इस प्रसंग में उल्लेख ना करने के बारे में सफाई देते हुए इसे बहुत ही निजी मामला बताया था दोस्तों। तो 2 अक्टूबर 1869 को गुजरात के पोरबंदर में जन्मे मोहनदास करमचंद गांधी जी करीब 13 वर्ष की आयु में उन्होंने 6 महीने बड़ी जो कस्तूरबा जी से उनकी शादी हो गई थी दोस्तों। लेकिन इसी बीच में करीब 3 दशक बाद महात्मा गांधी जी को एक अन्य महिला जो सरला देवी चौधराइन के से उनको प्यार हो गया था दोस्तों, यानी कि प्रेम हो गया था। तो सरला पहले से विवाहित थी। तो उस समय महात्मा गांधी की जी की जो उम्र थी वो 55 साल थी और जो सरला जी की उम्र थी वो 47 साल थी दोस्तों। ऐसा नहीं है कि गांधी जी ने इस प्रेम को छिपाया। उस समय तक गांधी जी जो कांग्रेस में जो सर्वप्रमुख नेता नहीं हुए थे, लेकिन एक विवाहित महिला ने जो उनकी जो भावनात्मक जो निकटता की चर्चा का विषय रही है दोस्तों, रही थी दोस्तों उस टाइम पर।
तो खुद महात्मा जी ने जो है राजगोपालाचारी को लिखे एक पत्र में बताया था कि मुझे प्रेम हो गया है। तो राजा गोपालाचारी को जो है गांधी जी की जो आत्मस्वीकृति से धक्का लगा था। राजगोपालाचारी जी ने गांधी जी को कड़े शब्दों में पत्र लिखकर कस्तूरबा गांधी जी को सुबह का सूरज और सरला देवी चौधराइन को कैरोसिन लैंप बताया था दोस्तों। तो आपको मैं एक चीज़ और बता दूं दोस्तों, यहाँ पर जो सरला देवी जी थी वो रविंद्रनाथ टैगोर जी की भतीजी लगती थी दोस्तों। वो उनकी बहन की जो उनकी बहन की जो बेटी थी दोस्तों। तो सरला देवी का जो विवाह हुआ था वो रामभद्र चौधरी थे, उनके साथ हुआ था। गांधी जी ने सरला के से सरला के संग अपने रिश्ते को आध्यात्मिक विवाह बताया था। हालांकि इस बात के कोई संकेत या प्रमाण नहीं मिलते हैं कि दोनों के बीच शारीरिक संबंध थे, पर सरला केवल जो है भावनात्मक ही नहीं बल्कि राजनीतिक रूप से भी गांधी जी से नज़दीकी तौर पर जुड़ी हुई थी। सरला जी ने गांधी जी के साथ पंजाब, बनारस, अहमदाबाद, बॉम्बे, बरेली, झेलम, सिंहगढ़, हैदराबाद, सिंध, झांसी और कोलकाता जैसे कई शहरों का दौरा किया। सरला देवी गांधी जी की कितनी करीब थी तो इस बात से समझा जा सकता है कि उनके इसरार पर जो है गांधी जी ने जवाहरलाल नेहरू से इंदिरा का जो विवाह था वो सरला देवी के बेटे दीपक से करने का सुझाव दिया था। हालांकि नेहरू जी ने ये प्रस्ताव स्वीकार नहीं किया। तो दोस्तों बताएं मुझे कि आपको आज की ये स्टोरी कैसी लगी, आज की जो ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी दोस्तों, और अच्छी लगी हो तो और लोगों के साथ भी शेयर जरूर करना दोस्तों, ताकि और लोगों को भी इस जानकारी का पता लग सके दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरह अगर मेरे चैनल पे आप नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन आइकन को दबाना तो बिल्कुल मत भूलें, ताकि आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नई उमंग के साथ दोस्तों। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।